देखिए नमस्कार, ये जो हमारा चैप्टर चल रहा था वैद्युत विभव एवं धारिता, उसमें सभी कुछ थ्योरी लगभग पूरी हो चुकी है और इसमें संख्यात्मक प्रश्न चल रहे थे। बच्चों ने कुछ हमसे संख्यात्मक प्रश्न पूछे। आज का जो वीडियो है वो उन्हीं संख्यात्मक प्रश्नों पर आधारित है। देखिए थ्योरी तो आप रट के या कैसे भी याद कर लेते हैं, लेकिन जब तक आप न्यूमेरिकल क्वेश्चंस नहीं करेंगे भौतिक विज्ञान में आपको अच्छे नंबर नहीं मिल पाएंगे। इस वजह से भौतिक विज्ञान में नंबर लाने के लिए आपको न्यूमेरिकल्स तो करने पड़ेंगे। न्यूमेरिकल करने का तरीका ये है कि आप उदाहरण देखिए, उनसे करिए, कुछ मैं आपको करा देता हूँ, फिर खुद कुछ खुद करने का प्रयास कीजिए। जो न्यूमेरिकल्स नहीं आता है उनको आप पूछिए, अपने टीचर से पूछिए, हमसे पूछिए, मैं आपको पूरी हेल्प करूँगा। तो आज मैंने ब्लैक बोर्ड पर एक दो क्वेश्चन लिख रखे हैं, आ, इनके बारे में मैं सबसे पहले डिस्कस करूंगा, उसके बाद फिर मैं और भी न्यूमेरिकल्स कराऊंगा। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, किसी समानांतर पट संधारित्र के बीच विभवांतर 200 वोल्ट है। तो देखिए हमने एक यहाँ पर समानांतर पट संधारित्र बना लिया, इसके बीच में 200 वोल्ट लगा हुआ है, वोल्ट लगा हुआ है यहाँ से यहाँ तक 200 वोल्ट लगा हुआ है, ठीक है। प्लेटों का क्षेत्रफल दिया हुआ है ए बराबर 100 वर्ग सेंटीमीटर। इसको हम मीटर स्क्वायर में चेंज कर लेंगे, टेन पावर माइनस फोर वर्ग मीटर मीटर। अब इनके बीच की दूरी दी हुई है डी, डी दी हुई है, डी बराबर आएगा एक मिलीमीटर मिलीमीटर। तो ये हो गया एक गुणे दस पे घात माइनस तीन मीटर मीटर। अब यदि इनके बीच माध्यम वायु है तो संधारित्र द्वारा लिए गए आवेश का परिकलन करो। तो देखिए Q बराबर होता है सी बी सी, और C होगा epsilon zero A upon D into B. बस इसमें मान रख देंगे eight point eight five into ten power minus twelve into hundred into ten power minus four upon D, D होगा one into ten power minus three into दो सौ वोल्ट, दो सौ वोल्ट। जब हम इनको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा जो उत्तर निकल के आएगा वो one point seven five, one point seven five into ten power minus eight coulomb, कैलकुलेशन कर लेंगे तो यही हमारा रिजल्ट निकल के आएगा। अब इसमें आगे क्या दिया हुआ है, यदि प्लेटों के बीच दो दशमलव पाँच परावैद्युतांक का माध्यम हो तो इतने ही आवेश के लिए विभवांतर क्या होगा। ये अब आपको पता है कि जब हम इनके बीच में कोई भी माध्यम रख देंगे तो धारिता बदल जाएगी। तो नई जो धारिता होगी, ये तो हमारी सी है, नई धारिता जो सी डैश होगी वो के गुना होगी, के इंटू सी होगी। के कितना दिया हुआ है, दो दशमलव पाँच into epsilon zero eight point eight five into ten power minus twelve into hundred into ten power minus four upon upon one into ten power minus three three. ये नई धारिता होगी। तो इतने ही आवेश के लिए, आवेश हमारा नहीं बदलेगा। कहने का मतलब यह है कि Q is equal to C B is equal to C dash B dash, ये बी डैश हमें निकालना है। तो C हमारा होगा eight point eight five five into ten power minus twelve into hundred upon one into ten power minus three into दो सौ is equal to ये हो गया two point five into eight point eight five into ten power minus twelve into सौ ten power minus four upon upon one into ten power minus three into V B dash. तो देखिए इसमें कुछ चीज़ें कैंसिल हो जाएंगी, इसको मैं दोबारा लिख ले रहा हूँ, इसको मैं दोबारा लिख रहा हूँ इस तरह से, is equal to is equal to is equal to eight point, इसमें two point five, two point five, eight point eight five, ten power minus twelve into hundred into ten power minus four, minus four, minus four into V dash upon one into ten power minus three. तो इससे ये कैंसिल हुआ, इससे ये कैंसिल हुआ, इससे ये कैंसिल हुआ, क्या बचा दो सौ is equal to, दो सौ is equal to two point five into V dash. तो V dash is equal to दो सौ बटे टू पॉइंट फाइव और V dash is equal to दो सौ इंटू दस बटे ट्वेंटी फाइव, इससे कैंसिल हो गया तो we dash बराबर अस्सी वोल्ट आया। ये नया जो विभवांतर होगा वो हमारा अस्सी वोल्ट होगा। अब देखिए इसी तरह से एक दूसरा क्वेश्चन और दिया हुआ है, उसको थोड़ा जिक्र करिए, देखिए थोड़ा ध्यान दीजिए। एक दशमलव दो पाँच माइक्रोफैरेड के संधारित्र को, एक दशमलव दो पाँच माइक्रोफैरेड के संधारित्र को संधारित्र को को श्रेणी क्रम में जोड़कर 75 वोल्ट पर आवेशित किया जाता है। प्रत्येक संधारित्र पर कितना आवेश है? एक संधारित्र ये है सी वन एक दशमलव दो पाँच माइक्रोफैराड और दूसरा संधारित्र है सी टू पाँच माइक्रोफैराड को संधारित्र को श्रेणी क्रम में जोड़कर 75 वोल्ट तक आवेशित किया जाता है। इसको 75 वोल्ट तक आवेशित किया जाता है, यहाँ किया जाता है। तो प्रत्येक संधारित्र पर कितना आवेश होगा? देखिए, अगर हम इनकी तुल्य धारिता ज्ञात कर लें, तुल्य धारिता ज्ञात कर लें और इनके सिरों 75 वोल्ट वोल्ट तुल्य धारिता ज्ञात कर लें सी इक्विवेलेंट, तो जिस पर जितना इस पर आवेश होगा उतना ही इस पर आवेश होगा, उतना ही इस पर आवेश होगा। क्योंकि जब संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो तुल्य धारिता वाले संधारित्र पर जितना आवेश होगा उतना ही प्रत्येक पर आवेश होगा। तो इस पर से हम पहले तुल्य धारिता निकालते हैं। तुल्य धारिता धारिता one upon C equivalent one upon one point two five plus one upon five, तो इसका लघुत्तम ले लेंगे तो ये हो जाएगा फाइव, और इसको हम जब भाग देंगे इसमें तो ये चार बार जाएगा, तो चार प्लस वन बराबर वन अपॉन वन, तो C equivalent is equal to one microfarad. तो क्यू बराबर कितना हो जाएगा, Q is equal to C V, तो one ten power minus six into पचहत्तर, तो ये पचहत्तर माइक्रोकूलाम। इस पर भी पचहत्तर माइक्रोकूलाम होगा, इस पर भी पचहत्तर माइक्रोकूलाम होगा। तो प्रत्येक संधारित्र पर संधारित्र पर आवेश आवेश संधारित्र पर आवेश Q is equal to पचहत्तर माइक्रोकूलाम। अब ये पूछ रहे हैं कि दूसरा जो संधारित्र है उस पर कितना विभवांतर होगा, विभवांतर होगा इस पे, इस पर मान लिया हमने इस पर विभवांतर बी टू है, बी टू है माना दूसरे संधारित्र पर, इसमें पूछा है वन पॉइंट टू फाइव इस पर बी वन, तो माना पहले संधारित्र, माना पहले संधारित्र के सिरों पर, के सिरों पर पर विभवांतर V1 है, V1 है। तो Q बराबर C V one, Q बराबर Q हम निकाल चुके हैं, तो Q बराबर C one, C one V one, तो C one one point Q कितना निकला था पचहत्तर ten power minus six, one point two five ten power minus six into V one. इससे ये कैंसिल हो गया, वी वन बराबर पचहत्तर upon one point two five, पचहत्तर इंटू सौ अपॉन वन टू फाइव, पच्चीस काट दिया, पाँच चार पंद्रह, साठ वोल्ट, साठ। तो इस तरह से ये हमने क्वेश्चन कर लिए। एक क्वेश्चन एक छात्र ने पूछा था, उसके बारे में थोड़ा हम जिक्र कर लेते हैं। संदर्भ ये है अनंत आवेश के एक्स अक्ष पर। पहले थोड़ा प्रश्न को हम बता दें। क्वेश्चन ये है, ये एक आवेश यहाँ रखा हुआ है Q एक मीटर की दूरी पर, एक आवेश यहाँ रखा हुआ है Q दो मीटर की दूरी पर, एक आवेश यहाँ रखा हुआ है Q चार मीटर की दूरी पर। इस तरह से बहुत सारे आवेश रखे हुए हैं, बहुत सारे आवेश रखे हुए हैं। तो इसके मूल बिंदु पर, मूल बिंदु पर हमें वैद्युत विभव ज्ञात करना है। ओ पर मूल बिंदु, बिंदु ओ पर वैद्युत विभव का मान ज्ञात करना। तो देखिए है क्या, Q1 हमारा Q है, Q1 बराबर Q2 बराबर Q3 बराबर Q4, ये सभी किसके बराबर, Q के बराबर। R1 कितना है, एक मीटर, एक मीटर, R2 दो मीटर, R three four metre, four metre and so on. तो देखिए इनकी सबकी वजह से यहाँ पे विभव जुड़ जाएगा, क्यों विभव, वैद्युत विभव कैसी राशि होती है, अदिश राशि होती है। तो ओ पर कुल विभव, ओ पर कुल वैद्युत विभव, विभव V बराबर पहले के कारण V one plus दूसरे के कारण V two plus V three and so on. अब देखिए इसमें one upon four pi epsilon zero common होगा सभी में, इंटू क्यू भी कॉमन होगा, यहाँ आएगा one upon R one plus यहाँ one upon R two and so on. तो V बराबर, V बराबर nine ten power nine into Q, और ये हो गया one upon one, one upon two plus one upon four and so on up to infinity. ये क्या बन रही है, ये आपकी गुणोत्तर श्रेणी बन रही है और गुणोत्तर अनंत तक गई है। तो इसका जो योग होता है वो होता है एस बराबर A upon one minus R. तो इस तरह से हम इसका मान निकाल लेंगे, जहाँ ए क्या है, प्रथम पद एक है और आर क्या है, एक बटा दो है, मतलब कॉमन सार्व अनुपात या कॉमन रेशियो। तो ये हो गया नौ into ten to power nine into Q one upon one minus one by two. तो ये हो गया नौ into ten power nine into Q into one upon one by two. तो ये ऊपर पहुंच जाएगा, तो ये नौ into ten power nine into Q into two, तो ये अठारह into ten power nine into Q volt. अच्छा क्वेश्चन था, इसको आप अच्छी तरह से कर सकते हैं। अब इसी तरह से कुछ क्वेश्चन और भी हैं जिनके बारे में थोड़ा हम चर्चा करना चाहेंगे। एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन है एक समानांतर संधारित्र है। क्वेश्चन ये है, एक समानांतर पट संधारित्र की धारिता, एक समानांतर पट संधारित्र की धारिता धारिता पाँच माइक्रोफैराड है और इसके सिरों पर सिरों पर सिरों पर पर दस वोल्ट की बैटरी जुड़ी है। दस वोल्ट की बैटरी जुड़ी है जुड़ी है। ज्ञात करो, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ज्ञात करो। पहला, बैटरी जुड़ी रहने पर रहने पर पर यदि प्लेटों के बीच की दूरी, यदि प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दी जाए कर दी जाए तो नई धारिता नई धारिता नया आवेश आवेश एवं नया विभवांतर नया विभवांतर ज्ञात करो। दूसरा पार्ट है बैटरी हटा लेने पर, बैटरी हटा लेने पर पर यदि प्लेटों के बीच की दूरी दूरी आधी कर दी जाए दी जाए तो नई धारिता धारिता तथा नया विभवांतर, नई धारिता आवेश आवेश तथा नया विभवांतर विभवांतर ज्ञात करो ज्ञात करो। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपको पता है कि जो समानांतर पट संधारित्र की धारिता है वो प्लेटों के बीच पर, बीच की दूरी पर निर्भर करती है। सूत्र हमारा क्या होता है? सूत्र ये होता है, C is equal to epsilon zero A upon D, D इनके बीच की दूरी है, ये मान दिया हुआ है आपको पाँच माइक्रोफैराड, और इनके बीच में जो विभवांतर है, इनके बीच में जो विभवांतर है वो दस वोल्ट है। ये प्रारंभिक स्थिति है। अब बात है बैटरी जुड़ी रहने पर, बैटरी जुड़ी रहेगी, ऐसे समझ लीजिए कि बैटरी को हमने ऐसे कर लिया है, ऐसे जुड़ी हुई है, ऐसे दस वोल्ट, और सूत्र है C equal to epsilon zero A upon D, ये पाँच माइक्रोफैराड है। अब पहली बात है बैटरी जुड़ी रहने पर, जुड़ी रहने पर ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि बैटरी जुड़ी रहने पर हमारा विभवांतर वही रहेगा। तो नया विभवांतर क्या होगा? नया विभवांतर दस वोल्ट होगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब नई धारिता क्या होगी? C dash is equal to epsilon zero A upon D by two, तो ये होगा दो into epsilon zero A upon D, और ये हमें पता है दो इंटू पाँच माइक्रोफैराड। तो नई धारिता जो आ गई, धारिता आ गई वो आ गई दस माइक्रोफैराड। नया आवेश जो आ गया वो आ गया C dash B is equal to दस माइक्रोफैराड इंटू दस बराबर सौ माइक्रोकूलम। तो विभवांतर नहीं बदलेगा, धारिता बदलेगी और आवेश बदलेगा। अब दूसरा पार्ट ये है इसका, बैटरी हटा लेने पर, लेने पर बैटरी को हटा लिया, बैटरी को हटा लिया और इसके बीच की दूरी डी बाई टू कर दी बैटरी, तो इसमें आवेश वही रहेगा, आवेश नहीं बदलेगा। तो नया आवेश जो पहले था वही अब रहेगा। नया आवेश, नया आवेश जो होगा वो कितना होगा? सी इंटू बी, सी पाँच into ten power minus six into दस, पचास माइक्रो कूलम। नई धारिता वो बदल जाएगी जो हम पीछे निकाल चुके हैं, नई धारिता आपकी यही हो जाएगी दस माइक्रोफैराड। अब नया विभवांतर, नया विभवांतर V बराबर क्यू अपॉन सी। क्यू कितना है? पचास ten power minus six upon दस टेन पावर माइनस सिक्स बराबर पाँच वोल्ट। तो क्या निष्कर्ष निकला? निष्कर्ष ये निकला कि बैटरी जुड़ी रहने पर विभवांतर नहीं बदलता और बैटरी हटा लेने पर आवेश नहीं बदलता। यहाँ पे भी आवेश वही है, आवेश कितना है? पाँच गुणित दस पचास माइक्रोकूलम, और बाद में भी आवेश वही है। तो ये महत्वपूर्ण रिजल्ट हमारे सामने निकल के आए। इन बातों को हम ध्यान रखेंगे और आगे क्वेश्चनों को करते रहेंगे। धन्यवाद। और भी क्वेश्चंस हम आपको आगे कराते रहेंगे इस चैप्टर से संबंधित, आप भी करिएगा।